हेलो नमस्कार, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। हाँ जी, लास्ट टाइम हमने कवर कर लिया था हमारे gates को, जिसके अंदर हमने पढ़े हमारे AND gate, OR gate, NOT gate, plus हमने हमारे universal gates को स्टडी किया, जिसके अंदर हमने पढ़ा हमारा नैंड और Nor gate, एंड लास्टली हमने डिस्कस किया हमारा एक्सोर एंड एक्सनोर। हमने इन सभी gates को बिल्कुल अच्छे से डिस्कस कर लिया। देखो, हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था कि जो हमारे नैंड और Nor gate है वो हमारे universal gates के अंदर आते हैं। सिंपल। अब what is universal gate? Universal gate से मतलब क्या कहने का मतलब है उनका, हमें इस चीज को समझना है कि नैंड और Nor gate जो है ये दोनों gates हमारे किस तरह से universal gates हैं। देखो, universal gates in the sense ये यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि with the help of NAND gate हम इजीली क्या कर सकते हैं, हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं हमारे Not gate को भी, हमारे एंड गेट को भी, प्लस हमारे OR gate को भी। सिर्फ एक Nand gate से ही हम इन तीनों को भी इंप्लीमेंट कर सकते हैं। Plus as it is same Nor gate से भी आप इन तीनों फंक्शंस को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। इसी चीज को हम स्टडी करेंगे, how we implement our NAND gate in these functions. Okay, firstly discuss about NAND gates. देखो Nand gates हमारा क्या है, Nand gate का हमारा सिंबल कुछ इस तरह से होता था, इस तरह से आपका ये डी की फॉर्म में, और इसके आगे आपका क्या होता था, एक बबल होता था। ठीक है, सिंपल ये होता था हमारा Nand gate. यहां से आप क्या दे रहे हैं, दो इनपुट्स दे रहे हैं, जो आपको यहाँ पे क्या मिलेगी, एक आउटपुट मिल जाएगी। ये हमारा Nand gate था। अब देखो हमने firstly NAND gate as a not function के उससे पढ़ना है। देखो फर्स्ट हमने क्या पढ़ना है, not function के लिए। A single input NAND gate act like an inverter. आपका अगर आपके Nand gate को एक सिंगल इनपुट मिल रही है, वो किस तरह से वर्क करेगा, लाइक एन इन्वर्टर वर्क करेगा। अच्छा, अगर आपको पता हो हमारा Not gate भी क्या करता है, इन्वर्टर की तरह वर्क करता है। जो भी आप उसे क्या देते हैं, इनपुट देंगे, वो उसे क्या कर देगा, फ्लिप कर देगा। आप जीरो देंगे वो वन कर देगा, वन देंगे जीरो कर देगा। सेम आपका Nand gate है। अगर आप Nand gate में क्या कर रहे हैं, एक सिंगल इनपुट को देते हैं, मैंने दो इनपुट्स की बात नहीं की है, हमने यहाँ पे बात किया है एक सिंगल इनपुट के लिए, तो वो क्या करेगा आपका Nand gate, उसे क्या कर देगा, फ्लिप कर देगा, सिंपल उसके कॉम्प्लीमेंट में। तो ये यहाँ पे एज अ इन्वर्टर वर्क करेगा। तो this is your NAND gate as not function. Next हम Nand gate को इंप्लीमेंट करते हैं एंड फंक्शन के साथ, मतलब with the help of NAND gate, आपने सिर्फ Nand gate को ही यूज करना है और अदर gates को आप यूज नहीं करेंगे, और हमें रिजल्ट चाहिए एंड फंक्शन वाला। अच्छा जी, अगर आपको पता हो एंड फंक्शन का हमारा रिजल्ट आता था multiplication. For example X Y, आप दो इनपुट्स देते हैं हमारे किसी भी गेट को, और आपको एंड गेट में क्या आउटपुट मिलती थी, एक्स एंड वाई। इस तरह से होता था आपका एंड गेट के लिए, सिंपल।
अब with the help of NAND gate हम किस तरह से एंड गेट का रिजल्ट लेके आते हैं। देखो, using two NAND gate we could get the AND output. अगर आप दो Nand gate को यूज करते हैं आपको एंड आउटपुट वाला रिजल्ट मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पे एक Nand gate है एक्स एंड वाई। अगर हम देखें जो एक्स और वाई है, अगर यहाँ से ये पास हो रहे हैं, ये एज ए इनपुट जा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्या आउटपुट मिलेगी बच्चा, एक्स एंड वाई का कॉम्प्लीमेंट। आपको एक इस तरह से क्या मिल जाएगी बच्चे, आउटपुट मिल जाएगी। बिकॉज एंड गेट हमारा क्या करता है, एक्स वाई देता है, एंड और नैंड क्या करता है, इट मींस नॉट एंड, तो वो क्या कर देगा, उसको कॉम्प्लीमेंट जनरेट कर देगा। जब हम Nand gate को डिस्कस कर रहे थे, एंड को डिस्कस कर रहे थे, ये हमने प्रीवियस वीडियो में समझा है अच्छे से। नेक्स्ट, अब इसको आप एक और बार Nand gate से पास करा रहे हो तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब ये यहाँ पे आएगा आपका आउटपुट आएगा, तो ये यहाँ पे किस तरह से आएगा, एक्स वाई कॉम्प्लीमेंट, तो आपका पहले ही था, एक और बार नैंड से पास कराया, एक और कॉम्प्लीमेंट आ गया। तो हमें इस चीज का पता है, प्रीवियसली हम बिल्कुल बेसिक से पढ़ रहे हैं कि किसी भी चीज के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट इटसेल्फ आपका वही वेरिएबल होगा। फॉर एग्जाम्पल आपके पास वन है, अगर मैं आपको बात करती हूँ वन, वन का कॉम्प्लीमेंट आपके पास क्या होएगा, वो होगा जीरो। ओके, अब अगेन मैं क्या करती हूँ, कॉम्प्लीमेंट तो मैंने कर दिया, अगेन अब मैं इसका कॉम्प्लीमेंट करती हूँ तो मुझे क्या मिलेगा, अब जीरो का, इट मींस देखो यहाँ पे तो मैंने सॉल्व करके जीरो लिख दिया, अब जीरो का कॉम्प्लीमेंट करूंगी मुझे क्या मिलेगा, वन। तो देखो किसी भी चीज का अगर डबल कॉम्प्लीमेंट है आपको इटसेल्फ वही रिजल्ट मिलेगा। अब देखो Nand gate as OR function से देख लेते हैं। और में आपने क्या करना है, with the help of three gates, हम थ्री gates को यूज करेंगे और हमें क्या मिल जाएगा, हमारा और फंक्शन मिल जाएगा with the help of Nand gate, जिसमें हमने सिर्फ Nand gate का ही यूज किया है। देखो यहाँ पे आपके पास ए है, जब आप Nand gate से इसे निकालते हैं ये एज अ इन्वर्टर वर्क कर रहे हैं, बिकॉज सिंगल आपकी क्या है यहाँ पे इनपुट है बच्चा, तो यहाँ पे आपको मिलेगा ए कॉम्प्लीमेंट, सेम एज नीचे आपको क्या मिल जाएगा, बी कॉम्प्लीमेंट। जब आप A complement and B complement को अगेन Nand gate से पास करेंगे तो you will get result like this, A complement dot, dot means यहाँ पे आपका मल्टीप्लाई का सिंबल है, इट मींस बी कॉम्प्लीमेंट, ये तो आपका आएगा ही मल्टीप्लीकेशन, Nand gate है तो इट मींस इसका कंप्लीट कॉम्प्लीमेंट। अब मैंने एक चीज बोली है, जब भी आप इस कॉम्प्लीमेंट को ब्रेक डाउन करेंगे, कंप्लीट कॉम्प्लीमेंट को जब आप इंडिविजुअल वेरिएबल पे करेंगे तो मिड वाला साइन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है। तो यहां से देखो आपको क्या मिलेगा, आपको मिलना है यहां से ए कॉम्प्लीमेंट, मिड वाला साइन चेंज कर देंगे, प्लस बी कॉम्प्लीमेंट ये तो इसके पास था ही। अब जो ये आपका बड़े वाला कॉम्प्लीमेंट था जो ब्रेक डाउन हुआ है उसे भी इसके ऊपर इस तरह से लिखेंगे। और अब आपको पता है इंडिविजुअल के कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट क्या होएगा, आपको वही सेम वेरिएबल मिल जाएगा। तो हमें यहाँ पे एज अ रिजल्ट मिल गया और गेट में ए प्लस बी। सेम हमने Nor gate के लिए करना है। देखो Nor gate भी आपका universal gate है। Universal gate in the sense जितने भी आपके बेसिक gates हैं हर एक gates को आप इन universal gate से डिराइव कर सकते हैं। ओके, सेम आपका यहाँ पे not gate क्या होगा, सिंगल इनपुट मिल रही है तो ये एज अ इन्वर्टर वर्क करेगा और आपको क्या मिल जाएगा, अगर आप ए पास कर रहे हैं you will get result not A, it means A का कॉम्प्लीमेंट। अगर आप ए कॉम्प्लीमेंट पास कर रहे हैं you will get result A. Okay, next is our or function with the help of nor के साथ हमने इंप्लीमेंट करना है। Nor के साथ इंप्लीमेंट करने के लिए बच्चे हमें कुछ नहीं करना है, we could get nor output हमें कब मिल जाएगी, with the help of two nor gates. ठीक है, देखो Nor gates अगर आप दो लगाते हैं वी कुड गेट, यहाँ पे Nor नहीं आएगा और आएगा, हम और आउटपुट मिल रही है ना। ओके, देखो फॉर एग्जाम्पल आपने यहाँ से ए पास किया, यहाँ से बी पास किया, ये यहाँ पे आपको क्या देगा, A plus B complement, because nor gate है। सेम अब अगेन ये इससे पास आउट हो रहा है तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, ए प्लस बी कॉम्प्लीमेंट तो आपके पास था ही, है ना। एक और बार हमने Nor gate से निकाला तो इसके ऊपर एक और कॉम्प्लीमेंट आ गया। अब कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट एज इटसेल्फ वेरिएबल होता है तो हमने यहाँ पे सिंपली लिख दिया ए और बी। यहाँ पे और लिखो या प्लस का साइन लगाओ, कोई चक्कर नहीं है, आपकी मर्जी, आप कुछ भी कर सकते हैं। Next is our and function. देखो एंड फंक्शन के लिए आपने कुछ नहीं करना है, with the help of three nor gates हम क्या कर सकते हैं, हमारे वी कुड गेट, यहाँ पे आएगा आपका एंड आउटपुट, हमें कौन सी आउटपुट मिल जाएगी, एंड आउटपुट। ओके, देखो ए था आपके पास, it means NAND nor gate से हमने जब उसे निकाला we will receive result A complement. Same as यहाँ पे आपको क्या मिल जाएगा, बी का कॉम्प्लीमेंट। जब आप अगेन इसे नोर से एक और बार पास ऑन करते हैं तो आपको क्या मिलेगा, देखो यहाँ पे समझो A complement plus B complement, ये आपकी सिंपल टर्म्स थी, प्लस आ गया बिकॉज हमने नोर यूज किया है, और नोर है और नहीं है, नोर है तो इट मीन्स इसके ऊपर कॉम्प्लीमेंट भी आ जाएगा। अब इस कॉम्प्लीमेंट को ब्रेक डाउन करेंगे तो आपका जो बीच वाला ये सिंबल है ये क्या हो जाएगा बच्चे, चेंज हो जाएगा, है ना। यहाँ पे अभी प्लस है बट अगर हम ऊपर वाले, अ, इस वाले कॉम्प्लीमेंट को ब्रेक डाउन करूंगी तो I will get the result plus symbol, मुझे बीच में क्या मिलेगा, प्लस मिलेगा, प्लस इसका क्या हो जाएगा, डबल कॉम्प्लीमेंट, बिकॉज वो टूटा है, वो गायब नहीं हुआ है, जस्ट ब्रेक डाउन किया हमने, दोनों पे अलग अलग आ जाएगा। अब ए कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट ए होता है, बी कॉम्प्लीमेंट का कॉम्प्लीमेंट बी होता है, तो आपको यहाँ पे ए प्लस बी रिजल्ट मिल गया। आई होप ये universal gates वाला कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर हो गया, किस तरह से हमारे नैंड एंड नोर जो है universal gates है। इसमें कोई भी डाउट है आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you very much, please like share and subscribe our channel. Thank you.